इस वीडियो में बहुत इंपॉर्टन क्वेशन जो एंसी आइटी में सॉल्ड एग्जम्पल सिक्स नुमबर भी दे रखा है अफ चेप्टर एरिया लेक्रों सर्कल उसे कवर कर देता हूं देख ऐसा कोई सा भी क्वेशन हो फर्स्ट अफॉल यू विज्वालाइज कि फीग करें यहां से कर एक सैमि सरकल लगाए लगाए तो एरिया ये एन्ड ये थिस टो फिश' इंक्लूट हो जाएंगे सीमी लग ये अगर इदर से semi circle लगाए area two and two fish यह add हो जाएंगे likewise इदर से लगाए area three and two fish and area four and two fish इस तरह से चार बार अगर आप add करोगे तो चार semi circle में one two three four तो आई गए and the same time fish दो दो बार आ गई क्योंकि जब इसको इधर include किया तो भी आया इधर तो अगर आप इस तरह से visualize कर लोगे तो question बड़ा simple हो जाएगा तो इस तरह से लिख सकते है we can we can write it area of shaded part simply दो लाइने में question खत्म कर सकते है area of shaded part is equal to area of four semicircles आपको मैंने बता है हमाँ semicircle लगा हुआ है minus area of square that's all इतने में question खत्म हो जाएगा अगर आप सही तरीके से visualize कर लेंगे तो four semicircle है और हर semicircle half या इस तरह से कहले है four semicircle means two circles we if I write four semicircles तो we can also write it as two circles तो two circles and each circle is pi square तो दो सर्कल पाया स्क्वार माइनस स्क्वार का है side into side यह हो गया तो two into इसकी figure आपने three point one four हो जो देरखे वो फुट कर लें और आर फार मींस रेडियस आपने यहां से लिया है तो अब इसे आर five रहा होगा तो 25 और minus 100 आप इसे calculate कर लें you will directly arrive at the answer 3.14 into 50 तो I get 157 तो 157 minus 100 is equal to 57 cm2 is the area of shaded part तो यह बड़ा छोटा सा बहुत इंपरेंट कोशन है इसे जरूर कवर कर लें NCRT और वीडियो को अच्छे लिगत जरूर लाइक करो और शेर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो थैंक्यू